नमस्कार दोस्तों, आज के लिए फ्री प्रेडिक्शन तीसरा वनडे भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया। दोस्तों, हमने बेहतरीन क्रिकेट का इंतजार किया है। 2.20 तक जीत की भविष्यवाणी, पाँच हज़ार रुपये से दस हज़ार रुपये पाने का मौका। मैंने प्रत्येक टीम का विस्तार से वर्णन किया है और पिछले मैचों और टीमों की वर्तमान स्थिति के आधार पर आपके लिए पॉसिबल ऑप्शन पर चर्चा की है। वीडियो को अंत तक देखने के बाद आप अपने लिए खुद ही चुनाव कर सकेंगे। मैं आपकी तरह एक साधारण लड़का हूँ। इस फैक्ट के कारण कि मैं कमांड्स और इवेंट्स को रखने से पहले उनका बहुत ज़्यादा स्टडी करता हूँ। मैं ऐसा करने में उत्कृष्ट हूँ। पिछली फ्री predictions ने अच्छा प्रदर्शन किया है और मैं और सफलता की ओर आगे बढ़ रहा हूँ। आइए फ्री predictions के विश्लेषण की ओर आगे बढ़ें। टीम इंडिया ने आखिरकार एक सबसे बड़े प्रतिद्वंदी के खिलाफ सही समय पर वनडे प्रारूप में अपना शानदार फॉर्म हासिल कर लिया है। मेजबान टीम पहले ही सीरीज में दो शून्य से अपने नाम कर चुकी है और जब उसका लक्ष्य बुधवार को तीसरा वनडे जीतकर ऑस्ट्रेलिया का पूरी तरह से सफाया करना होगा। दूसरा वनडे टीम इंडिया के लिए एक तरफा जीत थी और यह सब शुभमन गिल और श्रेयस अय्यर के प्रदर्शन के कारण संभव हुआ। तीसरे वनडे में भी इन दोनों से उसी लय के साथ प्रदर्शन की उम्मीद होगी। वनडे वर्ल्ड कप से ठीक पहले टीम इंडिया के लिए सभी खिलाड़ियों सजी सही जगह पर हैं। ऑस्ट्रेलिया टीम के खिलाफ सीरीज जीतने से खिलाड़ियों में लंबे समय के लिए जरूरी आत्मविश्वास आएगा। पहले बल्लेबाज करते हुए शुभमन गिल 97 गेंदों पर 104 रन और श्रेयस अय्यर 90 गेंदों पर 105 रन ने ठोस साझेदारी निभाकर टीम को अच्छी शुरुआत दी। सूर्य कुमार यादव ने भी अपना आक्रामक रूप दिखाया और 194.59 की स्ट्राइक रेट से 37 गेंदों पर 72 रन बनाए। गेंदबाजी के मोर्चे पर यह स्पिनरों के लिए एक दिन था, क्योंकि आर अश्विनी और रविंद्र जडेजा ने क्रमश 5.86 और 7.88 की इकोनॉमी से तीन विकेट लिए। आप भारतीय क्रिकेट टीम के आखिरी पांच मैच स्क्रीन पर देख सकते हैं। इससे पहले कि मैं प्रेडिक्शन जारी रखूं, आप लाइक बटन क्यों नहीं दबाते? मुझे याद है कि आज मैंने आप लोगों से लाइक बटन दबाने के लिए नहीं कहा है, लेकिन जिन्होंने कल जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है, वीडियो को लाइक किया है, मैं उनको अप्रिशिएट करना चाहूँगा और मैं उनको भी अप्रिशिएट करना चाहूँगा जो मेरे TELEGRAM चैनल और यूट्यूब चैनल को फॉलो करते हैं for cricket and football predictions. खेल के दौरान सेन वो अवार्ड भी महंगे साबित हुए। मैट शॉर्ट और स्टीव स्मिथ को पिच पर संघर्ष करना पड़ा और कम स्कोर पर पवेलियन लौट गए। डेविड वार्नर ने 135.90 की स्ट्राइक रेट से 39 गेंदों पर 53 रन बनाए। ऑस्ट्रेलियाई टीम का बहुप्रतीक्षित मध्यक्रम पूरी तरह से प्रभावित करने में विफल रहा और बड़े स्कोर का पीछा करने का दबाव नहीं झेल सका।
सफ़ेद गेंद प्रारूप की सबसे खतरनाक टीम को वनडे क्रिकेट के सबसे महत्वपूर्ण समय में संघर्ष करते देखना एक झटका है। ऑस्ट्रेलियाई कैंप को मनोबल में बड़े सुधार के साथ अपनी टीम में पूर्ण रिनोवेशन की ज़रूरत है। कैमरून ग्रीन ने 10.30 की उच्च इकोनॉमी प्रदर्शित की और केवल दो विकेट लेने में सफल रहे। आप ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट टीम के पिछले पाँच मैच स्क्रीन पर देख सकते हैं। दोस्तों, चोटों और खिलाड़ियों की वर्तमान स्थिति को ध्यान में रखते हुए मैं प्रत्येक टीम के लिए निम्नलिखित संभावित संयोजन की प्रेडिक्शन करता हूं। माधवराव सिंधिया क्रिकेट ग्राउंड की पिच आमतौर पर सपाट होती है। पारी के पहले भाग में गेंद बल्ले पर अच्छी तरह से आती है और रन भी बनते हैं। बीच के ओवरों तक पिच थोड़ी धीमी हो जाएगी और गेंद के सतह पर थोड़ी पकड़ बनाने रखने की उम्मीद है। यहीं पर स्पिनर आएंगे। हालांकि यह लंबे समय तक नहीं रहना चाहिए और बल्लेबाज को दैट ओवरों तक अपनी ताकत बढ़ाने का मौका मिलना चाहिए। राजकोट में मौसम थोड़ा बादल छाए रहेंगे, लेकिन मोस्टली हॉट एंड ह्यूमिड रहेगा। तीसरे वनडे में टीम इंडिया के लिए कुछ सीनियर खिलाड़ियों की वापसी होगी और दोनों टीम अपनी पूरी ताकत के साथ मैदान में उतरेंगी। यह मैच राजकोट के माधवराव सिंधिया क्रिकेट ग्राउंड में होने वाला है और पिच अपने सपाट के कारण बल्लेबाजों के अनुकूल मानी जाती है। इसके बीच के ओवरों में स्पिन आक्रमण को भी मदद मिलती है। इन सभी कारकों और टीमों के मौजूदा फॉर्म को ध्यान में रखते हुए हम टीम इंडिया की जीत की प्रेडिक्शन करते हैं, क्योंकि बल्लेबाज फॉर्म में है और उनके पास कुछ विश्व स्तरीय स्पिनरों का लाइनअप है।